हेलो फ्रेंड्स स्वागता आपका अपके अपनी यूटूब चैनल में आज हम जो है पुनर बलन अनुसूची की बात कर रहे हैं हमने वेवहार बात के अंदर स्कीनर द्वारा दिया हुआ क्रिया प्रेसूत अनुबंदन का सिधान्त हमने पढ़ा था लेकिन उसके अंदर हमने पुनर बलन अनुसूची के बारे में जिक्र नहीं किया क्योंकि मैं वहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ स्कीनर के सिधान्त के अबाउट बताना चाहती थी क्योंकि वो सिधान्त इंपोर्टेंट है उससे क्वेशन बहुत बार बनता है तो स्कीनर ने जो सबसे ज़्यादा जोर दिया था वो था रिन्फोर्समेंट यानि पुनर बलन रिन्फोर्समेंट पे सबसे ज़्यादा दबाव दिया जोर दिया उसके बारे में बताया इसलिए उसको आर टाइप थियोरी भी कहा जाता है आज हम इस चोटी सी खुलास के अंदर पुरिया उनसूची के बारे में पढ़ेंगे तो पुनरबलन की अनुसूची के अंदर जो पहला है, वह सतत पुनरबलन सतत या अनवर्त रूप से, मतलब बिना रुक के, सतत का मतलब वह था लगातार यानि हर एक काम पे पुनरबलन पुनरबलन दिया जाना बच्चे को बच्चा कोई भी काम करे उसे motivation के कुछ शबद कह देना कोई टोफी दे देना या कुछ और मतलब हर बार उसे कुछ न कुछ देना सतत पुनरबलन मतलब लगातार जैसे कोई बच्चा है वो स्कूल नहीं जाता तो उसे जब फर्स डे स्कूल छोड़ने जाते हैं तो उसकी मैम उसे टोफी देती है ठीक है दूसरे दिन फिर वो स्कूल जाएगा फिर उसे टोफी मिलेगी तो ऐसे लगातार जितने दिन वो स्कूल जाएगा उतने दिन उसे रोज टोफी मिलेगी तो उसके बाद बच्चा उस चीज़ से बोरियत फिल करने लगेगा फिर क्या है वो उस टोफी से उस पुनरबलन से इतना बोर हो जाएगा कि वो सोच लेगा कि क्या है एक टोफी तो मिलती है फिर वो दोबारा से घर रहने की जिद करने लगेगा दोबारा से वो घर रहना शुरू कर देगा रोने लग जाएगा कि मैं नहीं जाओंगा स्कूल तो यह जो सतत पुनरवलन है यह लगातार जो दिया जाता है बच्चे को बच्चा इससे बोर हो जाता है उस पे फिर जो परभाव पढ़ना था वो पढ़ना बंद हो जाता है इसलिए इतना परभावशाली नहीं होता सेकिंड है निश्चित अंतराल पुनरवलन अंतराल होता है समय के अंतराल में ठीक है जैसे कोई बच्चा काम कर रहा है क्लास के अंदर अपने काम में वैस्ट है तो उसे हर पांच मिनट बाद उसे पुनरवलन दे देना या हर दस मिनट बाद दे देना या पिरेड वाई चालिस मिनट के बाद तीस मिनट के बाद उसे दे देना या फिर एक हफते के बाद उसे पुनरवलन दे देना जैसे एक बच्चा है अपनी मतलब घर में बढ़िया श्टडी करता है बाहर नहीं जाता घर में खेलता है और जिद नहीं करता तो उसके पापा जो है उसे एक हफते के बाद क्या है पुनरबलन में कुछ जैसे बाहर गुमाने ले जाते हैं या कुछ ऐसा देते हैं जो बच् निश्चित अंतराल यानि समय के अंतराल में जब पुनरबलन दिया जाता है तो उसको बोलते हैं निश्चित अंतराल पुनरबलन ठीक है बाद में है निश्चित अनुपात पुनरबलन जो होता है इस reinforcement के अंदर काम के अनुपात में पुनरबलन दिया जाता है जैसे किसी कहा देना कि आप 3 सवाल करो आपको टोफी मिलेगी जो इस तरीके से बच्चे को जो धिया जाता है पुनरबलन उसको अनुपात पुनरबलन देते हैं जो कारे के अनुपात में होता है जैसे किसी बच्चे को कोई बच्चा फोन ज़्यादा चलाता है तो उसके ममा ने उसको का कि आप एक गंटा बाहर खेलो आउड़ोर गेम खेलो फिर आपको क्या है चोकलेट मिलेगी आप जो चाहोगे वो आपको बना के दूगी तो वो होता है निश्चित अनुपात कारे के अनुपात में जितना काम दिया जाए उस अनुपात में पुनरबलन देना फिर है सबसे इंपोर्टेंट सबसे बड़िया सबसे ज़्यादा परभावसालिया आन्शिक या परिवर्तन शील पुनरबलन इसके अंदर क्या होता है कुछ पता नहीं होता कब हमेरी इंफोर्समेंट मिल जाएगा कब नहीं मिलेगा तो इससे यह अचानक से मिलता है जब हम एसपेक्ट नहीं कर रहे होते तब मिलता है जैसे कोई बच्चा है वो अच्छा काम करता है वो हर बार अच्छा काम करता है लेकिन टीचर कभी उसे पुनरबलन देती है कभी नहीं देती ठीक है तो बच्चे को नहीं पता होता कि इस बार उसने अच्छा काम किया तो पुनरबलन मिलेगा जैसे एक बच्चा है उसने थोड़ा सा अच्छा राइटिंग में कुछ लिखे दिखाया तो मैडम ने पुनरबलन दे दिया दूसरी बार फिर से वो अच्छा काम करेगा तो उसे टीचर पुनरबलन नहीं देगी दूसरी बार वो सोचेगा शायद मैंने इस बार अच्छा नहीं किया तो next time फिर वो और ज़्यादा अच्छा करने की कोशिश करेगा तो उसे पुनरबलन टीचर फिर से देगी तो इस तरीके से जो है टीचर बदल बदल के मतलब कभी देती है पुनरबलन कभी नहीं देती तो बच्चे को ये मतलब इंतजार रहता है कि कब शायद उसे पुनरब से लाश्ट में जो है ये पुनरबलन की जो अनुसूची है ये पाक्षिक अनुसूची के अंतरगत आते हैं सतत के अंतरगत नहीं आते ठीक है ये पाक्षिक अनुसूची है ये सभी पुनरबलन पाक्षिक अनुसूची के अंदर अंतरगत आते हैं सतत के अंतरगत नहीं आते सतत अनुसूची जो होती है वो उसके अंदर पुनरबलन होते हैं जो लगातार मिलते रहते हैं मतलब बच्चा हर बार हर बार काम करेगा हर बार उसे पुनरबलन मिलेगा वो नेगरिटीव भी हो सकता है वो पॉजिटीव भी हो सकता है अगर अच्छा काम करेगा तो कि यहाँ पे पहले में लगातार मिल रहा है लेकिन बाकियों में कोई काम के अनुपात में कोई समय के अंतराल में कोई कभी मिल रहा है कभी नहीं मिला तो यह पाक्षिक अनुसूची के अंतरगत आते हैं लगातार सतत अनुसूची के अंतरगत नहीं आते तो ये बहुत ही important है क्योंकि जो exam में question बनता है वो इस तरीके से बनता है कि पूरा एक उधारन देते हैं कि इस तरीके से बच्चे को teacher ने बोला कि 5 minute स्वाल करो तो फिर बच्चा करता है फिर उसे teacher पुनरबलन देता है तो वो कौन से पुनरबलन के अंतरगत आता है तो इस तरीके से पूरा उधारन देके examiner जो है question पुट करता है तो आज ये अनुसूची जो है हमारी हमने complete कर दी और ये बहुत important थी मिलते हैं next video के अंदर next सिध्धानत के साथ तब तक के लिए video को share करें चैनल को subscribe करें Thank you